दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे गाउ की जहां बसने के लिए सरकार आपको 45 लाक रुपे देगी। सायद आप चोग गए होगे, लेकिन ये सच हैं, पर इसके साथ सथ यहां पर रहने की एक सर्त भी है। ये गाउ सिजलेंड में है, जहां परिवार को बसाने पर 53,000 ब्रिटीज जोलर यान 45,50,000 रुपे का उफर दिया गया है। दसन में प्रकासित खबर के मताबिक सिजलेंड का मांटेन विलेज एल्बिनिन लोगों की कमें से जूज रहा है। यहां रहने वाले परिवार सहरी जीन की तरफ आकर्शी तोकर सहरों की तरफ प्लायन कर रहे हैं। ऐसे में इस गाउ में केवल 240 लोग ही बचे हैं। पिछले साल ही यहां से तीन परिवार और सहरी की तरफ प्लायन कर गए थे। यह गाउं और गाउं में बने सभी गर पूरी तरह से खाली पड़ा है, यहाँ पर चर्चादी सभी चीज की सुईदा है, गाउं से लगातार हो रेपलायन के कार्ण यहाँ पर केवल साथ ही बच्चे बच्चे हैं, इस वजए से गाउं में संचालित होने वाले स्कूल भी ब लोकल एथोर्टी ने यहाँ पर परिवारों के संक्या बढ़ाने के लिए निवेज करने का प्लान बनाया है, इसके तहित 45 वर्स से कम उमर के लोगों को परिवार के साथ बसने का ओफर दिया गया है, अब बात करते हैं सर्थ की, लोकल एथोर्टी की तरफ सी गाउं में सि सीटी का फायदा लेने वाले परिवार को गाउं के कुछ नियम कायदो को फोलो करना होगा, इसके तहित यहाँ आने वाला कोई भी परिवार मकान खरीदने के बाद या 10 साल बाद भी अगर गाउं को छोड़ कर जाता है, तो उसको पूरी की पूरी रगम वापस करनी और अगर वीडियो चलेगी हो, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, धन्यवाद